हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कृष्ण कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel computer gyan book। दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस प्यारे से YouTube channel में। आज आपके लिए मैं वीडियो लेके आया हूं ms paint की टॉप फाइव tricks जो कि आपको नहीं पता है, मुझे पता है सौ परसेंट आपको नहीं पता है। जो पांच tricks मैं आपको बताने वाला हूं वो आप देख करके जो है चौंक जाएंगे, क्योंकि आपको ये ms paint की ट्रिक नहीं पता है। दोस्तों अभी तक आपने जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल के ऊपर इंटरेस्टिंग वीडियोस नॉलेज से संबंधित आते रहते हैं। और दोस्तों कुछ दोस्तों ने मेरे चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, आप यहाँ पे देख सकते हो 50% से ऊपर लोगों ने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है चैनल को, तो प्लीज़ जाकर के सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करें और घंटे का निशान ध्यान से ऑन करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो और देखते हैं आज का टॉपिक। आपको यहाँ पे शुरू में चले जाना है और दबाना है विंडो आर. विंडो आर दबाने के बाद आपको लिखना है ms paint. ms paint आप यहाँ पे लिखोगे और इंटर दबा दोगे, आपके सामने ms paint open हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो सबसे पहली tricks जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो tricks हमारी होगी कि जैसे मान लो आपने एक जो है बॉर्डर कलर में ये बॉर्डर आपने कर लिया। अब देखो ये बॉर्डर आपने कर तो दिया, लेकिन अब इसका आप कलर बदलना चाहते हो तो कलर कैसे बदलेंगे इसका? आपको यहाँ पे चले जाना है इरेजर के ऊपर। इरेजर पे जाने के बाद आपको सेकंड कलर सेलेक्ट करना है दूसरा। जैसे मैंने ये वाला कलर या फिर रेड कलर जो भी है मैंने चूज कर लिया यहाँ पे। इसकी साइज को आपको बढ़ा देना है कंट्रोल प्लस दबा करके कीबोर्ड में। कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस दबाना है आपको और राइट क्लिक करना है माउस का। तो इस तरीके से इसका जो है आप इसके ऊपर ड्रैग करोगे तो इसका कलर जो है चेंज हो जाएगा। तो ये हमारी पहली tricks थी, ये tricks आपको नहीं पता थी। नेक्स्ट ट्रिक की अगर हम बात करें दोस्तों, आपने बुरुश देखा होगा, ये बुरुश आपने पहले से बने हुए बुरुश देखे होंगे, लेकिन आप चाहते हो कि हम खुद का बुरुश बनाएं, तो खुद का बुरुश बनाने के लिए आपको पेंसिल पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से, जैसे मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है, ये इस तरीके से आपको ड्रॉ कर लेना है। और क्रॉप सेलेक्ट ऑप्शन में जाकर के क्रॉप ऑप्शन वाला ये जो सेलेक्ट वाला ऑप्शन है इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब ये यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो हमें क्या है कि इसको ट्रांसपेरेंट करना होगा। तो ट्रांसपेरेंट करने के लिए हमें क्या करना है, सेलेक्ट पे जाना है और ट्रांसपेरेंट ऑप्शन जो ये दिखाई दे रहा है आपको, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब ये ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब आपको माउस का क्लिक दबाना है या शिफ्ट दबाना है आपको। शिफ्ट दबाते ही जो है ये ब्रूश का काम करेगा। ये देखिए, ये जो है ये आपका ब्रूश का काम कर रहा है। तो इस तरीके से जो है आप खुद का ब्रूश भी बना सकते हो। आप चाहो तो इसे ट्रांसपेरेंट भी कर सकते हो। अभी ये ट्रांसपेरेंट नहीं है तो ट्रांसपेरेंट आप यहाँ से कर सकते हो। ट्रांसपेरेंट करने के बाद आप इसका ब्रुश के रूप में काम में ले सकते हो।
नेक्स्ट टॉपिक की अगर हम बात करें नेक्स्ट ट्रिक की, नेक्स्ट ट्रिक हमारी बहुत ही कमाल की ट्रिक है। नेक्स्ट ट्रिक, आप जैसे मान लो ग्रिड लाइन शो करना चाहते हो, आप कोई भी पेंटिंग बना रहे हो और उसकी ग्रिड लाइन जो है आप शो करना चाहते हो, तो आपको कंट्रोल जी दबाना है और इसके अंदर जो है आपकी ग्रिड लाइन्स जो है शो हो जाएंगी। नेक्स्ट की अगर हम बात करें अगली ट्रिक की, तो अगली ट्रिक हमारी ये होगी कि जैसे मान लो आपको नया कलर बनाना है, इसमें कोई भी एक नया कलर आप बनाना चाहो तो कैसे बना सकते हो। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे एडिट कलर्स पे और एडिट कलर में जाकर के आपको कितना क्या कलर डिक्रीज करना है, कितना कलर आपको रखना है, कितना गहरा रखना है, कितना कम रखना है, वो कलर आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लोगे और ओके कर दोगे तो वही कलर आपको यहाँ पे खाली बॉक्स में एक कलर मिल जाएगा। ठीक है, ये हमारा नेक्स्ट है। अब इसके बाद में हमारे पास जैसे मान लो कोई भी पिक्चर है या फिर आप कोई भी पिक्चर है उसको पारदर्शी करना चाहो तो पारदर्शी कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पे कोई भी पिक्चर हम बना लेंगे पहले यहाँ पे, जैसे ये मान लो हमने कोई पिक्चर बना ली है, इस पिक्चर को हमें पारदर्शी करना है। यहाँ पे पहले कलर डाल लेंगे, कोई भी कलर आपको डाल लेना है कुछ इस तरीके से। ये इस तरीके से आपने एक कलर डाल दिया है। अब इसको आपको सेव करना है। सेव करने के बाद आपको यहाँ पे फाइल में डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लेना है, सेव कर देना है। फिर आपको कंट्रोल एन दबाना है। कंट्रोल एन दबाने के बाद आपको यहाँ पे कोई भी एक पिक्चर जो है क्रिएट कर लेनी है कुछ इस तरीके से। और फिर आपको यहाँ पे सेलेक्ट इसके पेस्ट वाले ऑप्शन के नीचे पेस्ट फॉर्म ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे चले जाना है। डेस्कटॉप से अपनी पिक्चर को सेलेक्ट कर लेना है। अब आपकी पिक्चर इसके ऊपर आ गई है। अभी पिक्चर हमारी पारदर्शी है क्योंकि हमने यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्ट कर रखा है ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन। इसको अगर आप हटा दोगे तो आपकी पिक्चर का बैकग्राउंड आपको नहीं दिखेगा। अगर आप यहाँ पे इस पे क्लिक कर दोगे तो आपकी पिक्चर का बैकग्राउंड आपको दिखेगा। तो दोस्तों ये थी पांच ट्रिक आपको कैसी लगी। अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगी है तो प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताइए। ऐसे ही हम नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेके आएंगे, बहुत ही मजेदार वीडियो है, सेटिंग के बारे में हम बात करेंगे उसमें। और दोस्तों जितने जो भी मेरे साथी हैं, जो भी मेरे भाई हैं, वो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लो यार। सब्सक्राइब करने में क्या जाता है, कोई पैसा तो लगता नहीं है आपका। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और घंटी का निशान ध्यान से ऑन करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जल्दी आपसे मुलाकात।